1369 Ka vargmul kaise निकालें अभी हम सीखेंगे। तो आप जानते हैं vargarmul को हम कैसे लिखते हैं, अंडरूट से। और अंडरूट का मतलब क्या होता है, पावर हाफ यानी घात एक बट्टे दो। यहाँ पर हम डिवीजन मेथड यानी भाग विधि काम में लेंगे। देखिए भाग विधि के द्वारा आप किसी भी संख्या का vargarmul मात्र चंद सेकंड में निकाल सकते हैं। मैं हमेशा आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ कि आप शुरुआत कैसे करेंगे, यानी स्टेप फर्स्ट क्या करेंगे। तो एक बच्चा जवाब दे रहा है कि सर हम सर्वप्रथम इस तीर के निशान की दिशा में आगे बढ़ते हुए दो अंकों के जोड़े बनाएंगे। तो अंदर में कितना आ गया, तेरह। अब इसके लिए एक ऐसी संख्या का चुनाव करेंगे, ये संख्या लेंगे एक से लेकर नौ तक, जिसका खुद के साथ गुणा करने पर तेरह से बड़ा ना हो। लगाओ दिमाग, ऐसी कौन सी संख्या हो सकती है। तो जैसे तीन गुणा तीन नौ, चार गुणा चार सोलह, इससे बड़ा आ गया तो तीन गुणा तीन नौ, इसके नज़दीक पहुंच रहे हैं। एक बार इसको यहाँ ऊपर लिख दिया। अगले स्टेप में इसको जोड़ना है, इसको घटाना है। तेरह में से नौ गया, कितना आ गया चार। ऊपर से जो दो अंक हमने अंडरलाइन किए उसको यहाँ नीचे ले आएंगे। फिर वही लगाओ दिमाग, स्टेप फर्स्ट कौन सी संख्या लें, गुणा करेंगे, जोड़ेंगे और घटाएंगे। इसके साथ लिखना और उसी का गुणा करना है कि इससे बढ़ाना है। जैसे यहाँ किया क्या था उसका खुद के साथ गुणा किया, बस यहाँ थोड़ा सा आपको अंतर महसूस हो रहा है कि इसके साथ लिखना और उसी का गुणा करना है। तो भाई लगाओ दिमाग। तो जैसे मैं दिमाग लगाया, सात लिया, सात का गुणा किया। अब मैं देखिए दिमाग में चेक किया हूँ, छः लिया हूँ, पाँच लिया हूँ, आठ लिया हूँ, क्योंकि वीडियो में टाइम का महत्व रहता है इसलिए मैं डायरेक्ट ले रहा हूँ, ठीक है। सातों सात उनचास, चार करिए गया, सात संग बयालीस और चार छियालीस, किसको लिया हमने सात को, तो यहाँ पर लिख देंगे। फिर इसको घटाया, जीरो आ गया। यह जो वैल्यू आ रहा है कितना, थर्टी सेवन, ये आपका आंसर है। देखिए कितना आसान है।